तो आप सब करती हूं आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं कि वीज़ क्या है के वीज़ की एक्जाम की हम बात करते हैं अभी जॉइनिंग होई है एक्जाम्स हुए है एक्चुली क्या है आपकी क्या होती है आप कब अप्लाई कर सकते एक्जाम्स कब आने वाले हैं नया स्लेवर्स क्या है सारी इंफॉर्मेशन आज की एक ही वीडियो में आपको मिलने वाली है चलिए स्टार्ट करेंगे के वीएस शॉट पॉर्म है किसके केंद्रिय विद्याले संगठन की के वीएस का लोगो है कुछ हिस्ट्री बता दूं अगर आपको तो 1915 दिसंबर 1963 में इस्टैब्लिश की गई थी क्यों कीख़िक उन बच्चों के लिए विद्याले है स्कूोल है बेसीक अंडस्टनिग है हमारी स्कूल सेंगे किसके लिए बनाई गये है Central Government Employees के बच्चों के लिए, जिनके ट्रांसफर होती है जॉब में जिनके पैरेंस के ट्रांसफरेबल जॉब्स हैं, उनके बच्चे के Education में कोई Hindrance ना आए ट्रांसफर की वज़ा से, क्योंकि Central Government जो से ऑप्लॉईज होते है, उनका ट्रांसफर एर में कभिभी हो जाता है, एस नूगि बच्चे का सेशन अप्रिल तक का है मेय मेरे तक का है उसके से करिंपार में, तुन में स्कूल किसे स्टार्ट करना पड़ता है, उसके लिए KBS बनाएं आप 1363 में KVS का KVS established किये गये थे अगर आज की डेट में देखें तो यह KVS की वेबसाइट का पहला पेज है और यहां पर आप देख पा रहे होंगे 1255 KVS है और इंडिया और इंडिया पे हर स्टेट में हर रिजन में आपको किंद्रे विद्याले देखने को मिलते हैं चाहें वह रोलर एरिया हैं चाहें वह अर्बन एरिया हैं टोटल में बात करूं तो 1255 KVS हैं स्टूडेंस देखी कितने 25 रिजन्स इंडिया में 25 रिजन्स में KVS हैं इंप्लॉइस उनके कितने हैं आपके 54,000 से उपर है ना तो यहां पर के हम बात कर रहे हैं सो KVS की वेकेंसी कैसे निकलती होगी इंप्लॉइस की बात करें हम बच्चों की अड्मिशन की बात नहीं कर रहे हैं हम बात कर रहे हैं KVS में अगर सिंथ यह Central Government Employees के बच्चों को पढ़ाने के लिए है यह एक Central Government Job एक तरीके से आप कह सकते हैं यहां पर विकेंसी निकलती है टीचेंग एंड नॉन टीचेंग मैं बात कर रही हूं टीचिंग विकेंसी के क्योंकि के विकेंस के जो टीचर होते हैं उनकी बात कर रहे हैं इनकी विकेंसी कब आएगी आप अगर टीचर बनना चाहते हैं तो आपकी क्राइटेरिया क्या है के विएस में आपको बता चुकी हैं केंद्रे विद्याले संगठन इतने हैं अभी Central Government Employees आप बन जाएंगे अगर आप के टीचर बनते हैं तो अगर आप के बनते हैं तो आपके बच्चों के लिए भी बेनिफित हैं और आपको Central Employee होने के जितनी भी Government Job के परक्स होते हैं वो सारे आपको मिलेंगे अपार्ट प्रॉम यूर सैलरी यूविल के एच आरे आपको एच आरे मिलेगा और डियोनेस आपको मिलेगे और लीजिबिलिटी दिकी तो उस से पहले मैं आपको बता दूं कि तीन लेवल पर के वीए सबी करता है एक होता है PRT, PRT का मतलब होता है, बच्चे, PRT का क्या मतलब होता है, PRT, primary teacher, जो कि class 1, जो कि class, एक होगे PRT, TGT and PGT, तीन लेवल पे recruitment अभी होती है, this can be revised also, तो since new education policy आई है, तो maybe, अब nursery teacher की recruitment होने लगे और change हो जाए, ठोड़ा pattern में, यह elementary teachers recruit हो, जो सकता है, but for now, PRT, TGT and PGT, तीन लेवल पे वेगिंसी देखने को मिलती है, हमें, PRT की salary लेवल 6 की होती है, यह लेवल 7 की होती है, PGT की लेवल 8 की होती है, okay, PRT की अगर मैं eligibility की बात करूँ, तो पहला, दूसरा, तेसा, class 1 लेके 5th class तक PRT teachers पढ़ाते हैं, 6th class 2 लेके 10th class तक TGTs पढ़ाते हैं, प्रेंड ग्रेंड ग्रेंड टीचर और पोस्ट ग्रेंड टीचर जब आप मास्टर्स होते हैं किसे subject में, तो आप 11th and 5th, ठीक है, eligibility की बात करूँगी, यह, eligibility में बच्चे, primary teacher, primary teacher को, अब जितनी भी vacancies देखने को मिलेंगी, वहाँ से B.A.D. को exempt किया, यानि कि हटाया है, तो अगर आपने B.A.D. किया है, तो आप P.R.T. के लिए eligible नहीं हैं, ठीक है, कोई बात नहीं है, आप T.G.T. के लिए eligible हैं, अभी P.R.T. की जो eligibility है, वो यह है, कि आप यह तो आपने D.L.A.D. किया हो, D.L.A.D. या फिर B.T.C. किया हो, D.A.D. किया हो, B.A.D. नहीं चलेगा, या फिर B.L.A.D. भी चलेगा, यहाँ पे. B.L.A.D. क्या होता है, बैचलोस इन अलिमेंटरी एजुकेशन, ठीक है, साथ में क्या होना चाहिए, B.L.A.D. साथ में होना चाहिए, सीटेट, सीटेट पेपर वन क्लियर, Central Teacher Eligibility Test क्लियर होना चाहिए, पॉर P.R.T.s, अगर आपको प्राइमरी टीचर, प्राइमरी टीचर बनना है, केवियस में तो, understood, कोई confusion नहीं है, जितने भी टू इयर्स डिपलोमा है, एजुकेशन में, वो लोग eligible है, पॉर ये बैचलोस डिग्री इन अलिमेंटरी एजुकेशन, डाट इस वी एलेड, वो eligible है, साथ में, सिर्फ ये completed नहीं, जो seated का exam दे चुके हैं, और seated qualified है, ठीक है, यहाँ पर हम जो किसी job vacancy की बात करते हैं, बच्चे, तो आप qualifying year में नहीं होने चाहिए, आप qualified होने चाहिए, आपका seated qualified हो चुका होना चाहिए, आपका बैचलोस अगर है, डिपलोमा है, वो complete होना चाहिए, understood, TGT की बात करिये, TGT की मैं बात करूँ, तो TGT की eligibility है, seated paper 2, seated paper 2 क्लियर होना चाहिए, साथ ही साथ, be ed, be ed करने से पहले क्या करिक जाती है, be ed करने से पहले क्या की जाती है, be ed complete करने से पहले graduation, in concerned subject with subject combination, TGT का थोड़ा complicated है eligibility, अगर detail में जाना चाहते हैं, जिससे नहीं पता combinations क्या होते हैं, subject combinations क्या होते हैं, वो मुझे comment section में बताईए, अलग से वीडियो लिकर आऊंगे आपके लिए, सो यहाँ पर seated paper to be ed and graduation, in concerned subject with combination, subject के कुछ combinations मांगता है KVS, understood हो, यहाँ पर यह लोग eligible नहीं है, until unless इन्होंने be ed क्या हो, ठीक है, और यहाँ पर be ed eligible नहीं है, स्टेट के लिए पढ़ाई की है, वो eligible है, but don't worry, be ed की eligibility है, यह state to state vary करती है, कि be ed or PRT में eligible हैं कि नहीं है, अभी PRT का भी exam, अभी DSSP का भी exam आने वाला है, 2024 में, we are expecting vacancy, तबकि नोटिफिकेशन से पता चलेगा, कि be ed eligible करे जा रहे हैं या नहीं किया जा रहे हैं, so state to state vary करता है, ऐसा हमें, ऐसा नहीं है कि, लग सुप्रीम कोर्ट ने वर्डिक्ट दे दिया कि be ed eligible नहीं किया जाएगा, for PRT, तो हर किसी के लिए नहीं है, उसमें state को freedom है, so देखने को मि नहीं लेगा, but for KBS, for sure, PRT में, PRT, primary teacher में, eligible, आप नहीं है, अगर आपने be ed किया, but you are eligible for TGT, अगर आपके subject combinations बन रहे हैं, तो बात करते हैं, PGT की, PGT के eligibility की, मैं बात करूं, तो आपके अपने subject concern जो भी है, seated के requirement नहीं है, लेकिन, क्या चाहिए, पोस्ट ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन, इन यूर कंसर्ण subject, प्लास, बीर, ठीक है, simple eligibility है, TGT की थोड़ी से complicated है, क्योंकि हाँ, subject combinations बैठाने पड़ते हैं, so इसके लिए बताओंगी, detail में तभी बना देंगे, हम TGT के subject combinations की वीडियो, या फिर जब vacancy release होगी, तो उसमें भी लिखा होता है, explain करूंगी मैं आपको, but for now, this is your eligibility, okay, अगर आपने यह सब किया है, तो KVS की preparation में लग जाए, understood, आगे बढ़िए, new slavers, हमारा इस से बहले 2018 में हुआ था, KVS, अभी हुआ था, recent हुआ है 2022 में, with new slavers, ठीक है, तो अभी जो vacancies आएंगी, उसमें slavers हम यही expect कर रहे हैं, जो पहले अभी 2022 में बहुत ही recent change है, यही same pattern पर, तो यहां पर आते हैं हमारे 180 questions, 180 questions आते हैं बच्चे, कितने में, 180 minutes में, एंपल टाइम है, ठीक है, that means 3 hours, पेड़ागॉजी हर जगा आ रहे है, पी आटी हो, टीजटी हो, पीजटी हो, तीनों में पेड़ागॉजी आती है, general paper आता है, पूरे part 1, 2, 3, 4, parts में आपका paper डिवाइड होता है, पहला आपका language होता है, Hindi and English, ठीक है, अगर आप KVS में teacher बनना चाहते हैं, तो यह मैं आपको बता दूँ, आप की bilingual proficiency होनी चाहिए, Hindi and English दोनों में, Hindi and English दोनों आप पढ़ा पाएं, इसलिए, Hindi and English include किया गया है, आपके paper में, तो 80 में से आपका जो होता है, 10 marks की Hindi आती है, 10 marks की English आती है, ठीक है, उ तो 60 number की आती है, अगर TGT, PGT की बात करूं, तो 40 number की आती है, subject concern, उसके बाद एक पाट होता है, subject concern, again subject concern, जो है हमारा, TGT, PGT level पे 100 marks की आती है, और PRT level पे 80 number की आती है, total in total, 180 questions ही देखने को मिलते हैं, ठीक है, चाहे TGT हो, चाहे PRT हो, चाहे PGT हो, understood, common है, Hindi and English common है, current of years common है, 10-10 number की वेटिस, ICT 10 number की वेटिस रखता है, pedagogy की वेटिस, 60 है, आपकी कहाँ परी, 60 वेटिस है, हमारी PRT में, 40 वेटिस है, TGT, PGT में, बाकी concerned subject, PRT level पे 80 है, और concerned subject, 100 है, TGT, PGT, concerned subject, क्या होती है, अगर TGT माच बनना चाहते हैं, तो math की 100 questions, TGT English बनने चाहते हैं, English के 100 questions, understood, new syllabus का क्या था, पिछली बार क्या क्या आया था, TGT, PGT, PRT का डिटेल में बताऊंगे, आज हम ओवर्वियू की बात करें, ठीक है, सो हमने क्या बात कर लिए, eligibility के बात कर लिए, KBS क्या होता है, syllabus कैसा था, नया, syllabus नहीं आएगा, ये बात कर लिए, हमने जो पुराना था, वही follow होने की possibility है, चेंज हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, लेकिन 98% जो पुराना syllabus आया था, उसी pattern में आपका paper होगा, ओक्या, अब साथ करूंगे सबसे million dollar question की, when to expect new vacancies, vacancy कब आएगी, vacancy कब आएगी, तो मैं अगर आपको पता हूँ, जो pattern देखने को मिलता है, वह ये होता है कि, KBS every alternate year, एक साल को छोड़ के, उसरे साल vacancy release करती है, ठीक है, 2016 में आई थी, 2018 में आई थी, 2020 में नहीं आई थी, क्यों नहीं आई थी, COVID बाबा आगे थी, इसलिए नहीं आई थी, कोई और आगया था, vacancy की जगा, next vacancy कब आई, 2022 में आई, since everything is back to the normal, सबको यह सबकी life ठीक है, हम fortunately COVID से निकल चुके हैं बाहर, सबकी life on pattern है, जैसे चलनी चाहिए, अगले विकेंस के आप खुद समझ पा रहे हैं कब आएगी, 2024 में, 2024 को आने में कितने, महीने भी नहीं, कितने दिन बचे हैं यह आपको पता है, आज जिस दिन यह दिन बचे हैं 2024 में, तो 2024 में अब question यह आता है, वेगेंसी कब आएगी, देखें मैं यह नहीं कहूंगी कि early month में आएगी, वेगेंसी को हम expect कर सकते हैं, में के बाद, अप्रिल में के बाद, definitely आएगी, लेकिन अभी जैसे हुआ, exams हो गए, हमने 2022 में फॉर्म भरे, लेकिन र placement मिल गई है, school मिल गया है, allocation हो गई है, अब जाके लोग जॉइन कर रहे हैं, कुछ लोग को अभी जॉइन करना रहता है, बट अब complete हुआ है, लंबा procedure खिच गया, क्यों खिचा, क्योंकि यह Supreme Court में चल रहा था, be it are eligible for PRTs or not, उसकी वज़े से overall result था, उसको रोक दिया गया थ क्यों रोका गया था, क्यों रोका गया था, यह तो clarity नहीं है हमें, बट काफी लेट हुआ है, लेकिन जैसे ही Supreme Court ने release किया कि be it eligible नहीं है, जल्दी उन्होंने interview कंडल्ट किया, KBS ने, और विदिन अ मन्थ interview हो गया, result आ गया, interview का, an appointment हो गयी, So KBS ने दिखाया कि they are capable of doing it on time, लब काफी जल्दी जल्दी कर दिया सब कुछ, तो बच्चे जब लख लेगी vacancy, जब advertisement होगा, उसके बाद आपको 2-3 महिने का time मिलेगा, preparation करने के लिए, और वो enough नहीं होता है, So अगर आपको preparation, आपको अपना KBS क्लियर करना है, so you have to start preparing from today onwards, अगर आपका base क्लियर नहीं है, या फिर आपने last time दिया है, और unfortunately आपका नहीं, why don't worry about it, आपको preparation अपनी start करने पड़े की, वेकिंसी का वेट मत करिये, क्योंकि वेकिंसी 2024 में आएगी, कब आएगी, कोई भी define नहीं कर सकता, बट हम expect कर सकते हैं कि 3-4 महिने में वेकिंसी देखने को मिलेगी, नहीं भी मिलती है, तो भी 2024 में वेकिंसी आएगी, The point is, अगर आपने अभी से preparation start नहीं करी, preparation आपने start नहीं करी, तो फिर आपको होगा guilt, कि सही time पे realize नहीं किया और preparation नहीं कि, You have perfect time रहो it now, time आपका सही है, ठीक है? प्रेशर नहीं है, प्रेशर नहीं है, Sleabas का idea है कि Sleabas क्या आएगा, कैसे आएगा, यह सब हमें पता है, तो इक दम सही time है, अपना foundation बिल्ड करिये, किसको clear करने के लिए सबसे important है, conceptual understanding, चुकि एक महिने में, दो महिने में नहीं बनती है, अभी से पढ़ना स्टार्ट करिये, बार-बार यहीं stress कर दूँगी, अभी से पढ़ना स्टार्ट करिये, बहुत जल्दी हम आपके लिए foundational batches लेकर आने वाले हैं, और यही आपको खाऊंगे कि previous year questions देखिये, तब तक अपना अपना दिमाग को prepare करिये, बहुत important है कि आप ready हो, किसी चीज के लिए prepare करने के लिए, you have to be ready enough, so ready बनाईए, अपना mind set बनाईए, कि yes, I have to prepare it and I have to collect KVS exam this year, box unlimited है, उसको बारे में भी जानना है तो होई भी बता देंगे आपको कि आपके salary कितनी होगी और आपको कहा appointment मिल सकती है, यह सारी चीज़े हम discuss कर सकते हैं, अगर आप चाहते हैं तो comment section में बता देजेगा, but the motive right now is to awake right now, कि कब हमें आपको जागना है, आपको preparation स्टार्ट करनी पड़ेगी, ठीक है, so, बताया हमेने KVS के बारे में, अगर कुछ और भी doubts है, तो आप मुझे comment section में पूछ सकते हैं, और यही suggest करूँगी है कि आज ही ST campus का app download कर लिए, और भी हमारे bachelor चल रहे हैं, अगर आपको अच्छा लगा हो आज की information, informative video थी हमारी है, तो like करिए, share करिए and subscribe कीज़े, thank you so much everyone, thank you.